ICC One Day World Cup शुरू होने से पहले भारती टीम को वाकई में बहुत बड़ा धड़का लगा है जी हाँ, स्वागय था आपका खेल कड़ा में और मैं हूँ आपके साथ सुधी प्राथपूत ICC One Day World Cup 2023 के बीच में भारती क्रिकेट टीम के लिए एक बुरी खबर सामने आ रही है डेंगु से जूज रहे स्टार ओपनर सुभमन गिल अब अभगानिस्तान के खिलाब दूसरा मैच नहीं खेल पाएंगे यह जानकारी भारती क्रिकेट कंट्रोल गोर्ड यानी की BCCI ने दी है बता दे कि वर्ड कप में भारती टीम ने अपना पहला मुकाबला आठ अक्टूबर को आस्टेलिया के खिलाब खेला था इस मैच में टीम ने छे बिकट से जीत दर्ज की चन्ने मुए इस मुकाबले में सुमन गिल नहीं खेले थे अब भारती टीम को अपना दूसरा मुकाबला बुद्धवा जानी को 11 अक्टूबर को दिल्ली में अभगानिस्तान के खिलाब खेलना है चन्ने में मेडिकल निगरानी में सुमन गिल को रखा गया है ऐसे में बी-सी-सी-ाई ने सुमन गिल का हेल्थ अपडेट जारी करते हुए कहा कि वो अब चन्ने में मेडिकल टीम के निगरानी में हैं गिल टीम के साथ दिल्ली नहीं पहुँचे हैं ऐसे में वो अभगानिस्तान के खिलाब मुकाबला नहीं खेल पाएंगे हाला कि इसके बाद भार्ती टीम को अपना तीसरा मैच पाकिस्तान के खिलाब खेलना है जो कि 14 अक्टोबर को अहमदाबाद में खेलना है और आप सब को पता है कि अहमदाबाद में सुमन गिल का रिकार्ड कितना बेतरिन है सुमन गिल खेलते हैं गुजुरात की तरफ से गुजुराट टाइटन की तरफ से और अहमदाबाद को ऐसा माना जाता है कि सुमन गिल का होम ग्राउंड बता दे कि उसको लेकर BCCI ने कोई जानकारी ने दियानी कि जो 14 तारी को पाकिस्तान के खिलाप मैच होना है उसमें अभी BCCI ने कोई अपडेट जारी नहीं की है मगर गिल के इस तीसरे मैच में भी खेलने की उम्मीद जो हो बेहत कम नजरा रही है BCCI ने बताया कि सुमन गिल अभी रिकवर कर रहे है बोर्ड ने कहा कि भारती टीम इस्टार बल्ले बाज सुमन गिल टीम के साथ दिल्ली नहीं पहुचे है अगर बात की जाए ओपनिंग बल्ले बाजी ने वर्ड कप 2023 में भारती टीम के लिए चन्ने में पहला मैच भी खेला वहीं सुमन गिल इस टीम से बार रहे अब दिल्ली में होने वाले अफगानिस्तान के खिलाब दूसरे मैच में भी वो दिल्ली नहीं आएंगे यानि के टीम के साथ नहीं जुडेंगे वो मैच नहीं खेलेंगे गिल चन्ने में ही रह सकते हैं और मेडिकल टीम के निगराने में हैं गिल के जगा इसान किसन को मौका मिलेगा बिल्कुल आपने सही सुना जिस तरीके से पहले मैच में यानि कि जो आस्ट्रेलिया के बीच मैच हुआ उसमें इसान किसन को मौका मिला लेकिन वो इसान किसन अपने मौके के पूरी तरीके भुना नहीं पाई और मातर सुन रन पर आउट हो गए बता दें कि 6 अक्टूबर को ही यह जानकारी सामने आई थी कि सुमन गिल का डेवू टेस्ट पाजिटूव आया है ऐसे में 9 अक्टूबर को पहले मुकाबले मौक खेल ना सके आस्ट्रेलिया के खिलाब इस मैच में गिल के जगां इसान किसन को मैच में उतारा गया था सुमन गिल ने 35 वंडे खेले हैं इनमें उनके बल्ले से 6.10 के एवरेज और 102.84 के स्ट्राइक रेट से अब तक 1917 रन आये हैं और आपको बता दें कि 2023 में सबसे ज़्यादा रन के मामले में भी सुमन गिल 20 के नंबर वन बल्ले बाज है ऐसे में कई क्यास लगाया जा रहे थे अगर वर्ड कप में सुमन गिल खेलते हैं तो हो सकता हो बाबा राजम के रिकार्ड को तोड़कर 20 के नंबर वन बल्ले बाज बन सकते हैं अगर बात की जाए वहीं उनके नाम वंडे में 6 सतक और 9 अर्ज सतक हैं ऐसे में वन डे में उनका टीम में होना बहर जरूरी है वहीं T20 इंटर नेशनल में सुमन गिल ने 11 मैच में 30.40 के एबरेज से 304 रन बनाये हैं वहीं 18 टेस्ट की 33 पारियों में गिल ने 32.20 के एबरेज से 906 रन बनाये हैं फिलाल जो 14 अक्ट्यूबर को अहम्दाबाद मैच खेले जाने वाला है उसमें हम सभी को BCCI के फैसले का इंध्यार करना चाहिए वर्ड कप की हर एक मैच की हर एक अपडेट को निउज वर्ड इंडिया आपके स्पास पहुंचाएगा आप देखते रहें निउज वर्ड इंडिया धन्यबाद